देखिए, पिछले दस सालों में जिस तरीके से जितने भी इंस्टीट्यूशन थे देश को, जो एक किसी देश को आज़ाद और लोकतांत्रिक देश बनाते हैं, जैसे इलेक्शन कमीशन, जैसे प्रीमियर एजेंसी सीबीआई, ईडी, जैसे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, जैसे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, इन सभी इंस्टीट्यूशंस को बड़ा घात पड़ा है और इनकी इंडिपेंडेंस जो है वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ हुई है।
पुतिन की तरह एक तरह से शासन होगा।
तो बहुत सारे पॉलिटिकल कमेंटेटर्स ये बात कह रहे हैं कि अगर ये लोग दोबारा चुन के आएंगे तो भारत के अंदर जो लोकतांत्रिक व्यवस्था है, चुनाव लड़के सत्ता पाने वाली जो व्यवस्था है, हो सकता है वो व्यवस्था जो है उस पर बड़ा आघात हो।
जी, एक दूसरा मुद्दा है हेमंत सोरेन तरह से ईडी की टीम रही, उसके बाद खबर आई कि ईडी के सूत्रों के हवाले से कि हेमंत सोरेन गायब है, नहीं मिल रहे। बीजेपी ने उसके बाद कई आरोप लगाए, बीजेपी की तरफ से कहा गया कि अपनी पत्नी को सीएम बनाना चाहते हैं, उनकी एक बीएमडब्ल्यू कार जब्त की गई उनके दिल्ली आवास से।
मुझे ऐसा लगता है कि ये मामला हेमंत सोरेन को गिरफ्तार करने का नहीं, उनकी सरकार गिराने का मामला है और हेमंत सोरेन भी ये बात जानते हैं, इसलिए उनकी पहली प्राथमिकता यह है कि किस तरीके से राज्य के अंदर सरकार, जो लोकतांत्रिक तरीके से चुनी गई सरकार है, उसको बचाया जाए।
जी, आपको लगता है कि आने वाले दिनों में इस तरह जिस तरह से अपनी जवाब देना चाहिए, क्योंकि उन्होंने इकतीस तारीख की एक तरह से तारीख दी है।
देखिए, उनकी दो जिम्मेदारियां हैं। पहली कि जिस राज्य ने उनको सरकार के लिए चुना है वो सरकार चले, और अगर वो जेल जाते हैं उसके बावजूद भी चले, उसके लिए उनको इंतजाम करने हैं। दूसरा, ईडी के सामने भी जाना है, जो एक राजनीतिक मामला है। ईडी के सामने जाएंगे, मगर ऐसा नहीं है कि वो अपनी सरकार गिरवा दें, सरकार को भारतीय जनता पार्टी के हवाले कर दें, ये भी नहीं करना चाहिए।
जी, दूसरे एक नेता है विपक्ष के लालू यादव, पटना ऑफिस में आज तेजस्वी यादव गए हैं ईडी के सामने लैंड फॉर जॉब्स के मामले में।
देखिए, अगर मैं ये कहता हूं कि साहब ये कार्रवाई गलत हो रही है तो भारतीय जनता पार्टी कहती है अच्छा ये तो भ्रष्टाचार का मामला है। मगर मेरा प्रश्न ये है, ये मामला 2004 से 2009 के बीच का मामला है, आज 2024 है। 2014 से लेकर अब तक 10 साल से केंद्र में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। 2004 से लेकर अब तक लगातार भारतीय जनता पार्टी की सरकारें जो हैं वो बिहार में आती रही हैं, उनके साथ नीतीश कुमार जो है मुख्यमंत्री बनते रहे हैं। 10 साल बाद ऐसे मामले को उठाना क्या राजनीति नहीं है? मुझे तो लगता है कि सिर्फ राजनीति से प्रेरित ये मामला है और क्योंकि चुनाव आ रहे हैं इसलिए इन पे दबाव बनाया जा रहा है।
जी, एक दूसरा मुद्दा है जो जो बीते दिनों में अधीर रंजन चौधरी ने बयान दिया, उस पर अभिषेक बनर्जी का बयान है। उन्होंने कहा कि अधीर रंजन चौधरी एक ट्रोजन हॉर्स है कांग्रेस के भीतर। कांग्रेस ने आरोप लगाया कि हमारी भारत न्याय यात्रा को सपोर्ट नहीं किया वहाँ की टीएमसी सरकार ने।
देखिए, मैं तो इस अलायंस का एक न्यूट्रल पार्टनर के तौर पे कह सकता हूं कि दोनों ही पार्टियों को अपने लोगों को संयम में रखना चाहिए।
जिस तरीके से अधीर रंजन चौधरी साहब बयान देते रहते हैं, लगातार ममता बनर्जी के खिलाफ बयान देते रहते हैं, ये कोई अच्छी बात नहीं है। ऐसे बयानों के माहौल में जो अलायंस है उसको नुकसान होता है।
जी, कल मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने नीतीश कुमार को एक तरह उस पर संजय राउत का भी बयान आया, उन्होंने कहा कि एक मिथ है कि नीतीश कुमार के इंडिया ब्लॉक छोड़ने से इंडिया ब्लॉक कमजोर होगा। आप कैसे देखते हैं?
देखिए, बिहार के अंदर जो बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, जिनका बड़ा सीट शेयर है, वो हैं लालू प्रसाद यादव जी की आरजेडी, भारतीय जनता पार्टी, उसके बाद नीतीश कुमार की पार्टी। नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू जो है उसके बाद सबसे कम सीट शेयर है। तो मुझे नहीं लगता कि उनके कहीं इधर उधर जाने से कोई खास फर्क पड़ता, मगर हाँ ये ज़रूर है कि बिहार के अंदर जो एक इंडिया अलायंस की एक सरकार थी, वो एक सरकार जो है एक स्टेट के अंदर कम हो गई है, वो भारतीय जनता पार्टी की एनडीए की अलायंस की सरकार बन गई है।
क्योंकि नीतीश कुमार अगुआ रहे इंडिया ब्लॉक के, तो आपको नहीं लगता सबको साथ लेके आ रहा आने आने का काम उन्होंने किया? ऐसे में कहीं ना कहीं जो सामंजस्य थे, आपसी सामंजस्य, उसमें भी कुछ मतलब खटास उत्पन्न हुआ।
देखिए, पिछली 2019 के चुनाव में चंद्रबाबू नायडू साहब ने काफ़ी लोगों को साथ लाने की कोशिश की और इस बार नीतीश कुमार जी ने, मैं बिल्कुल मानता हूं कि वो सबके पास गए और उन्होंने साथ लेके आए, मगर आपकी किसी आइडियोलॉजी के प्रति जो समर्पण है वो टेस्ट ऐसे खराब समय में किया जाता है और आप उस खराब समय में, चैलेंजिंग टाइम्स में उस आइडियोलॉजी को त्याग कर विपरीत आइडियोलॉजी में जाके चले गए, वो मुझे लगता है कि एक बड़ा सवाल है। और नीतीश कुमार जी का जो राजनीतिक कद था, जो उनकी एक बड़ी छवि थी, उसके ऊपर जो आज प्रश्न लगे हैं, उन प्रश्नों का जवाब मुझे नहीं लगता कि नीतीश जी अब कभी भी उन सवालों का जवाब दे पाएंगे। मुझे ऐसा लगता है कि उनके राजनीतिक जीवन के अंदर ये एक बड़ा प्रश्न चिन्ह लगेगा।
जी, अभी बीजेपी के नेता शुभेंदु अधिकारी, उनका बयान है कि सीएए फरवरी महीने में लागू हो सकता है, एमएचए जल्द इसका इसकी घोषणा करेगा।
अब देखिए, शुभेंदु अधिकारी पहले तृणमूल कांग्रेस में हुआ करते थे, तब वो सीएए के खिलाफ हुआ करते थे और भारतीय जनता पार्टी उन्हें भ्रष्ट बताती थी। आज ये भारतीय जनता पार्टी में आ गए, अब ये सीएए की वकालत करें, तो ऐसे लोगों का कोई कोई आधार नहीं है। ये सिर्फ जो है मौसम के हिसाब से अपने रंग बदल रहे हैं।
लेकिन कई केंद्रीय मंत्रियों का बीते दिनों बयान है, इसे लेकर आपको लगता है कि लागू हो सकता है? और उसके क्या
मुझे लगता है ये एक सिर्फ राजनीतिक मुद्दा है। हो सकता है कि इसके जरिए केंद्र सरकार पोलराइजेशन करने की कोशिश करे, मगर इससे एक बड़ा सवाल ये भी होता है कि क्या केंद्र सरकार आज भी अपने सरकार में वापस आने पर विश्वस्त नहीं है? क्या उनके मन में प्रश्न है, जिन प्रश्नों के कारण कभी उनको नीतीश कुमार को वापस लेना पड़ता है, जिन प्रश्नों के कारण कभी वो अकाली दल से बात करते हुए नजर आते हैं, इन्हीं प्रश्नों के कारण जो है वो अलग-अलग शगुफे देश की राजनीति में लगातार छोड़ रहे हैं, जिसके कारण वो बार-बार अपोजिशन पार्टी के नेताओं को ईडी और सीबीआई द्वारा जो है परेशान कर रहे हैं। क्या बीजेपी चुनाव में जीत के लिए आश्वस्त नहीं है?
जी, एक अंतिम सवाल, अभी चंडीगढ़ मेयर दिया गया था, पोस्टपोन हो गया था। कल मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने कहा कि ये पहली जीत होगी इंडिया ब्लॉक की, आप कैसे देखते हैं?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी को ये बात मालूम थी कि कांग्रेस और aam aadmi party के साथ आने पर हमारे पास तेरह हैं, उनके पास सात हैं, तो हमारे बीस हो जाते हैं। भारतीय जनता पार्टी के पास चौदह हैं, जो, जो ये मेजॉरिटी की फिगर है ये उन्नीस है, तो हमारे पास आंकड़ों के हिसाब से पूरा बहुमत है। इसी कारण दबाव डाल के इस चुनाव को टाला जा रहा था और इस चुनाव को फरवरी में कराने की कोशिश थी। कोर्ट के कारण, उच्च न्यायालय के कारण ये चुनाव हो रहा है और हम पूरी तरह से आश्वस्त हैं कि इस बार aam aadmi party का मेयर बनेगा और aam aadmi party जो है चंडीगढ़ म्युनिसिपल कॉरपोरेशन चलाएगा।
जी, लेकिन अभी इसको हम लिटमस आपकी बात।
एक स्वागत योग्य कदम रहा और मुझे लगता है अगर कांग्रेस के और aam aadmi party के सभी पार्षद हमारे अलायंस को वोट डाल देते हैं और मेयर हमारा बन जाता है तो एक बड़ा मैसेज जो है पूरे देश में जाएगा।